को लेकर पूरे देशबर में विरौध हो रहा है। दरसल अब कॉंग्रेस पार्टी देशबर में फ्रन्टूट पूट पे हैं गजगे प्रदशन कर रही है। और कॉंग्रेस पार्टी का यह कहना है जो कुरनाकाल चल रहा है सोशल डिस्टेंस की पालना नहीं होगी एक्जाम को लेकिन जैपूर में जो प्रदेशन चल रहा है आपको तस्वीर दिखा हुआ इतना बड़ा सारा यहां पर लगा रखा है लेकिन सोशल डिस्टेंस का किस अग्जाम सेंटर पे नहीं रहत पाएगा लेकिन धरनों में दस्टेंस की कि तर रही है जब मुद्धा ह Bai है कि सौशल डिस्टेंस एक्जाम सेंटर पर नहीं रहत तर रहтесь से दव्लुहां का माघौल उड़ते हुए नजर यह तस्वीर आप देख सकते हैं हम जैपूर से दिखा रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी जरूर बीजेपी को घेरने की कोशिश कर रही है धर्नों के माध्यम से कही ना कहीं विपक्स के खाते एक धरना देना भी जरूर था उसके खाते यहां पर धरना दिया जा रहा है और आपक के गैप में यहां पर लोगों को बिठा सकते थे लेकिन यहां पर साफ तोर पर नियमों का माखोल उड़ा जा रहा है और उन्हीं नियमों को लेकर परिशान निरस कराने की बात की जा रही है उन्हें देश बर में कॉंग्रेस पार्टी युवाओं के बीच में माहोल बनान चारी है लेकिन खुद नियमों का माखोल उड़ा रही है ऐसे में दोरी नीति कैसे एक तो राजिस्तान में लगातार एक्जाम हो रहे हैं राजिस्तान में नीट और जीही के एक्जाम अब तक कैंसल नहीं हुआ है लोग सवाल उठा रहे हैं दूसी तरह यहां पर कई ना क कि मुद्दे का माखोल खुद उड़ा रहे हैं कैमरा परसेंट चक्ति के साथ जिते जिठा नानी टीवी नाइन भारत वर्ज जैपूर राजिस्तान परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ज पर